गुजरात की संगति बहुत बढ़िया हुई। 500 से ज्यादा वहां लोगों ने गुजराती जो संकल्प भूमि है, संकल्प भूमि है, उसको अपने पैरों से, अपने हाथों से छूकर देखा। किस जमीन पर, किस धरती पर हमारे अपने ही देश के समण को वमणों ने वमणों के हाथ से कैसे पिटवाया, कैसे साढ़े पच्चीस साल के उस बाबा साहब Ambedkar को लाठियों से, लातों से, घूंसों से सामान फिकवाया, कैसे उन्होंने किस बाग के किस कोने में जाके वहां शाम रात बिताई, शाम बिताई और सुबह को वो मुंबई के लिए रवाना हुए। एक विदेश से पढ़ा हुआ नौजवान, सबसे ब्रिलियंट, सबसे अच्छा, सबसे अच्छे कपड़े पहने, सबसे अच्छा नहाया धोया, सबसे साफ सुथरा, उसके साथ में ऐसा होता है। तो वहां उन्होंने संकल्प लिया और ऐसा ही संकल्प वहां सारे लोग लेके आए कि वो आजीवन लोगों को बाबा साहब की कही हुई बात के अनुसार ऑर्गेनाइज करेंगे, संघ में लेके आएंगे, इकट्ठा करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, जिद जुड़ने की, जुड़ के मानेंगे, जोड़ के मानेंगे। और उस घटना के पीछे भी जो बंदा था, आज की जो घटना है 24 सितंबर की, जिसको पूना पैक्ट बोलते हैं और बाद में इसको बाबा साहब ने धिक्कार दिवस के रूप में कहा। निंदा के लिए उन्होंने अंग्रेजी में जो शब्द लिखा है उसका मतलब निंदा होता है, पर साहब Kanshiram ने जो 50 साल बाद यानी 1932 के 50 साल बाद 1982 में जो 3 अक्टूबर को पुणे के अंदर कार्यक्रम लगाया, उसमें उन्होंने उसको धिक्कार दिवस के रूप में बताया। पर यह धिक्कार किसको है? धिक्कार मोहनदास करमचंद गांधी को है, धिक्कार अंग्रेजों को है, धिक्कार हमारे जैसे जो जितने लोग हैं, जो 29 लाख संगठन है उनको है। किसको धिक्कार है? ये बात छुपी हुई है, क्योंकि समय के हिसाब से निंदा और धिक्कार बदल जाते हैं। बाबा साहब Ambedkar को घुटनों पे लाया गया, मजबूर किया गया। खुशी से समझौता नहीं होता। कोई आदमी पूरी जिंदगी की मेहनत लगाए और अपने लोगों के लिए कुछ लेके आए, और जो कुछ लेके आए अपने लोगों को तो समझ नहीं, क्योंकि पढ़े लिखे भी नहीं उस समय, बहुत ज्यादा लोग उनके साथ नहीं, कोई संघ नहीं, कोई संगठन नहीं, किसको समझाएं? यानी यहां तो समझाने वाला कोई ऐसा ब्रेन भी नहीं जो बाबा साहब की बात को समझ सके। तो समझाने वाले बाबा साहब और समझने वाले बाबा साहब जो वो लेके आए कम्युनिटी का अवार्ड, कम्युनल अवार्ड, ऐसे अवार्ड बहुत सारे लोगों को मिले, 11 प्रकार के कम्युनल अवार्ड मिले, खाली बाबा साहब को नहीं मिला। पर 11 प्रकार के कम्युनल अवार्ड में सिर्फ बाबा साहब के दुश्मन पड़े हुए पीछे।
क्यों? क्योंकि नारा है हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आपस में भाई भाई। अब उसमें कहीं हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और अनटचेबल अछूत तो है नहीं, क्योंकि पाँचों लोग होने चाहिए थे, पर हम तो पहले निकाल के बाहर खड़े कर दिए, उस नारे में नहीं है। इसलिए हमारी स्थिति ज़्यादा खराब है, क्योंकि हमारे तो अस्तित्व का और एग्जिस्टेंस का नारा भी नहीं है। हमें किसी ने नहीं कहा कि अछूतों ने भी आंदोलन में कहा या क्या, मरने के लिए, कटने के लिए हमारे लोग हैं, पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई में अछूत नहीं आते। ये बात बहुत बारीक बारीक बातें हैं जो हमको समझनी चाहिए कि पूना पैक्ट क्या है। उस समय जो साहब Kanshiram ने बताया, उस समय परिभाषा और थी। जब बाबा साहब ने 1946 में 1942 के अंदर इसको निंदा दिवस कहा, तब बात और थी और अब बात और है। समय के हिसाब से बदलती रहती है। इसलिए रट्टा नहीं मानना चाहिए, समझते रहना चाहिए। अगर रट्टा मारेंगे तो मर जाएँगे। हम रट्टा मार मार के मरें, हम समझते नहीं है बात को। जब समझ जाते हैं तब जीतते हैं। तो बाबा साहब Ambedkar जो लेके आए, वो ये लेके आए कि जितने भी अनटचेबल लोगों में लोग रहते हैं, उनकी तीन साढ़े तीन हज़ार के करीब वर्गीकरण है, cast है, उनके नाम से अलग अलग टुकड़े हैं, पूरे देश में अलग अलग हैं। तो उनके लिए जो इकहत्तर सीट हैं पार्लियामेंट में, उनको जो चुनेंगे, उनके लोग ही चुनेंगे। बाहर का व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता, बाहर का व्यक्ति चुनाव में व्यक्ति को खड़ा नहीं कर सकता, बाहर के व्यक्ति का कहीं किसी के आगे हाथ जोड़ने का ज़रूरत ही नहीं है। और बाहर का जो व्यक्ति है वो हमारे सामने हाथ जोड़ेगा, क्योंकि हमारे पास उसका भी वोट है। यानी कि बाहर वाला जो व्यक्ति है वो हमारे आगे हाथ जोड़ेगा और हम उसके आगे हाथ नहीं जोड़ेंगे, तो सबसे ऊपर पहुँचा दिया। यानी कि जिनके आगे हम बैठ नहीं सकते, जिन्होंने बैठने के रास्ते बंद कर दिए, जिन्होंने मानसिक स्थिति हमारे देश में हमारे लोगों की ऐसी पहुँचा दी कि खाट के सिराने नहीं बैठ सकता, नीचे ज़मीन पर बैठेगा, दूर बैठेगा, ज़मीन पर थूक नहीं सकता, थूक के लिए घड़ा है, उस व्यक्ति के आगे हाथ जोड़ना पड़ेगा। और उसका व्यक्ति चुना जाएगा तो आप कुछ नहीं कर सकते, खड़े खड़े देखिए। तो उसका फ़ायदा क्या होने वाला था कि शेड्यूल cast के लोगों में, अनटचेबल लोगों में जो सबसे जानकार समझदार होंगे, उनमें आपस में कंपटीशन होगा। मान लो दस खड़े हुए, कोई बात नहीं, बीस खड़े हो जाओ, कोई बात नहीं, पर होंगे तो अनटचेबल ही, होंगे तो अछूत ही। और बीस भी अगर खड़े होंगे तो जो छोटे छोटी cast के अनटचेबल लोग हैं, जो अछूत लोग हैं, जो शेड्यूल cast के जो छोटे छोटे ग्रुप हैं, जिनकी संख्या बहुत थोड़ी थोड़ी है, तो ये सारे लोग उनके पास खुशामद करने जाएँगे। अब इनको खुशामद करने के लिए वमन नहीं चाहिए, अपने लोग खुशामद करेंगे, तो खुशामद करेंगे तो काम भी करेंगे, तो भाईचारा भी बढ़ेगा। तो सारे शेड्यूल कास्टों में हमेशा भाईचारा रहता, क्योंकि काम पड़ेगा, वोट लेनी है तो विरोध में नहीं जा सकता, तो एक काम नहीं करेगा तो अगला करेगा, तो कोई अगला करेगा, पर काम करना पड़ेगा क्योंकि वोट लेना है। इसलिए सबके मजे आते। इकहत्तर बेशक सीट थी, पर इकहत्तर लोग एक साथ वहाँ होते तो उनको शेड्यूल cast के लोगों के वेलफेयर की बात के अलावा और कोई बात करते नहीं। सरकार क्या कर रही है, कोई लेने का मतलब नहीं उन्हें। आज अगर रेलवे बोर्ड के अंदर भर्तियाँ आई हैं तो उसमें हमारी सीट कहाँ है, ये बात करते वो। बाकी लोग क्या कर रहे हैं हमें पता नहीं, हमारा परसेंटेज हमें दे दो। अगर सरकार कोई पॉलिसी बनाती है, बैंक में कहीं लोन बढ़ता है तो उसमें हमारे लोगों को कितना पैसा दे रहे हो वो बताओ, औरों को कितना दे रहे हो हमें कोई मतलब नहीं, क्योंकि और लोगों को तो वोट ही नहीं चाहिए, तो उनसे मतलब क्या है, उनसे काम क्या है, काम तो उनसे है जिनसे वोट लेना है। तो वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन यानी सातों दिन और चौबीस घंटे हमारे या तो नुकसान की बात करते या फायदे ही करते, आपस में लड़ते तो नुकसान ही करते, पर फिर भी फायदा है क्योंकि बात तो घर में रहती। ये ठीक ऐसे है जैसे एक करोड़ रुपए का फुटबॉल का मैच है और उस मैच को खेलने के लिए आप ब्राजील को बुला लो, आप जर्मन को बुला लो, तो आप हारोगे हारोगे, उनकी टीमें बड़ी तगड़ी हैं। पर अगर इंडिया के सारे स्टेट में आप करोगे तो वो पैसा घर में रहेगा, बाहर जाएगा नहीं। तो हमारे लोगों के अंदर ही जब वोट रहेगी और जब सीटें रहेंगी तो उन्हें वेलफेयर की बात करनी पड़ेगी, आपस में चाहे कितनी लड़ें पर वेलफेयर की बात अपने लोगों को करनी पड़ती। तो क्या करते, नौकरियाँ निकलती तो कहते हमारे लोगों की नौकरी कहाँ है। तो cast का सर्टिफिकेट बनवाना ही नहीं पड़ता, cast के सर्टिफिकेट की जरूरत ही नहीं थी, सिर्फ एक होता, शेड्यूल है इनका, शेड्यूल cast, बस नाम नहीं होता क्योंकि सारे एक हैं, कोई आ जाओ कोई पढ़ा लिखा जाओ तो castsystem खत्म हो जाता, castsystem जीरो हो जाता, castsystem की जरूरत नहीं पड़ती, हम एक वर्ग में आ जाते। तीन वर्ग बनाए थे S C S T OBC, हम एक बड़े वर्ग में आ जाते, हमारा संघ ऑटोमेटिक बन जाता, हम ऑटोमेटिक संघी हो जाते। कितनी बड़ी सोच थी, कितनी बड़ी चीज लेके आए थे, और दूसरे के हाथ नहीं जोड़ने पड़ते। और दूसरा लाख पहलवान सही, लाख पैसे वाला सही, कितना इन्फ्लुएंस है, हमारे हाथ जोड़ता तो ऊपर पहुँचा दिया एक झटके में। तो cast भी खत्म हो जाती, हमको रिजर्वेशन की जरूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि हमें जितनी नौकरी चाहिए तो हमारे लोग वहाँ होते, हम उनका गिरेबान पकड़ लेते, तो हमसे वोट लेने गया था, तो हमें दूसरे के आगे हाथ जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। तो वो सीटें उसे लेके आनी पड़ती, अदरवाइज उसको अगली बार वोट हम लोग नहीं देते, तो हम सवाल जवाब पूछते रहते। तो हमें एजुकेशन के अंदर भी रिजर्वेशन की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि एजुकेशन में भी हम कहते हैं भी कितनी यूनिवर्सिटी हमारी है, अगर ये यूनिवर्सिटी 500 है तो उसमें हमारी परसेंटेज कितनी है, हमारी यूनिवर्सिटी कहाँ है, मुस्लिमों की यूनिवर्सिटी है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, उस्मानिया है, जामिया है, पर भारत के अंदर अनटचेबल्स की, अछूतों की, शेड्यूल्ड कास्टों की एक भी यूनिवर्सिटी नहीं है, क्योंकि हमारा जो अधिकार है वो तो गांधी पी गया, चपेट गया मोहनदास। वो जो खड़ा हुआ बाबा साहब के अगेंस्ट में, उसको पता था, वो जानता था कि सीवर में जो आदमी उतरता है बिना मास्क के, बिना स्किन के कवच के, बिना वो ड्राइविंग सूट के, डाइविंग सूट के, बिना ऑक्सीजन के मास्क के और गंदगी के साथ में वो जो उतरता है एक पौवा पीने के बाद में, वो आदमी कहाँ से आएगा फिर? वो जो सड़कों पे झाड़ू लगाता है वो आदमी कहाँ से आएगा फिर? वो जो घर में नौकरी का काम करता है और जो रिक्शे चलाता है वो आदमी कहाँ से आएगा फिर? वो आदमी ना मिले फिर कहीं भी। ये बहुत बड़ी चीज वो लेके आए थे बाबा साहब, इसलिए इसको देना नहीं चाहते थे किसी हालत में। पर ज्यादा टाइम नहीं लगा, इधर अक्टूबर में, इधर अगस्त में लेके आए और विरोध तो वो पहले ही कर रहा था क्योंकि गोलमेज सम्मेलनों में सारे लोगों ने विरोध किया, यहाँ देश में माहौल बना दिया और देश में माहौल बनाने में तो एक्सपर्ट हैं क्योंकि उनके पास मीडिया है, सब है, और हमारे लोग तो जानते नहीं, क्या बराबर कबूतर का उन्हें पता नहीं, तो बात कैसे बने। तो सितंबर में ही बैठ गया, जेल में सजा काट रहा है, जेल में ही बैठ गया और प्रचार चल रहा है। अकेला आदमी बैठता मर जाता, पर प्रचार चल रहा है चारों तरफ, चाहे भले ही रोटी खा रहा होगा अंदर, पानी पी रहा, कौन देख रहा है जाके, कौन से वहां कैमरे लगे पड़े हैं, कौन सुने कौन जाने, पर प्रचार चल रहा है, हवा बन रही, हवा का खेल है, हवा बन रही है, मर जाएगा, मार देगा, ये है वो है, और थ्रेट पे थ्रेट मिल रही है। तो बाबा साहब घुटने पे दिया गया, तो बाबा साहब को ब्लैकमेल किया गया। उन लोगों ने सबने मिलके एक पूरा का पूरा चक्रव्यूह बनाया, उस चक्रव्यूह में उनको शहीद किया गया, उनको मारा गया, उनको खत्म किया गया। पर कोई व्यक्ति अपने मुंह से कैसे कहे कि मैं ब्लैकमेल हुआ हूं? नहीं कह सकता। इसलिए बाबा साहब अपने मुंह से कैसे कहें, क्योंकि अगर ये कहेंगे कि मैं ब्लैकमेल हो गया या मुझे घेर के मारा गया है तो रही सही उम्मीद भी खत्म हो जाएगी। पर हम इस बात को आज समझते हैं, आज कह सकते हैं कि वो जो समझौता है जो मोहनदास के बीच में और बाबा साहब के बीच में हुआ, वो इलीगल है। वो इलीगल क्यों है? क्योंकि इंग्लैंड जाकर बहस कर कर बहस में जीत के लेके आए अंग्रेजों से, तो गांधी का क्या राइट बनता था? अगर उसे भूखा रह के अनशन करना था तो अंग्रेजों के अगेंस्ट में करता, देने वाले तो अंग्रेज हैं, अंग्रेजों के अगेंस्ट में करता, दबाव अंग्रेजों पर बनना चाहिए था। दो मिनट में गोली मार के सूली पर टांग, टांग देते, पेड़ से टांग देते। पर यहाँ की और अंग्रेज क्यों बुराई ले, क्योंकि वो तो देश छोड़ के जा रहे हैं। उन्होंने कहा अपने आप निपटो, जो निपटना है, हमने जितना करना था कर लिया। अब तुम्हारे लोग को संग ही नहीं है, तुम्हारे लोग संग में नहीं है, डॉक्टर Ambedkar तुम्हारे पास कोई संग नहीं है, तुम्हारे लोग तुम्हारे पीछे नहीं है, तो हम क्या करें? उसके लोग उसके पीछे हैं, उसका संग उसके पीछे है।
तो जीत और हार संघ की हुई, बाबा साहब की नहीं हुई। बाबा साहब तो जितना करके आ सकते थे आए, पर बिना संघ का आदमी कर नहीं सकता। व्यक्ति में चमत्कार नहीं होता, ये ध्यान रखना। व्यक्ति के पीछे जो संघ होता है उसमें चमत्कार होता है। दुनिया में जो भी लोग जीते हैं उनके पीछे उनका संघ है। अकेला व्यक्ति दुनिया में कोई नहीं जीता, चाहे वो बुद्ध है, चाहे मार्टिन लूथर है, चाहे वो अफ्रीका के नेल्सन मंडेला है, चाहे वो यहाँ का मोहनदास करमचंद है, और चाहे वो बाबा साहब हैं, और चाहे पेरियार हैं। कोई भी व्यक्ति जिसके पीछे संघ नहीं, वो नहीं जीता। अकेला व्यक्ति चमत्कार नहीं कर सकता। फिलोसफी दे सकता है बस, भाषण दे सकता है बस, पर जीत नहीं सकता। भाषण तो कितने दिला दो अकेले व्यक्ति से। रात सुबह को हगने जाएगा और वहां जाके चिंतन मनन करेगा शांति में, और फिर ऊपर वहां जाके समाज में हक देगा, या तो फेसबुक पे या कहीं, मतलब भाषण दे देगा, अपना विचार पेल देगा। कर नहीं सकता। करेगा तो वही जिसके पास संघ होगा, वो संघ कर सकता है, व्यक्ति कभी नहीं कर सकता। ये बात बार बार निकल के आती है, इसको बार बार खून में डाल लो कि संघ में ही शक्ति होती है और बात बनेगी नहीं। तो बाबा साहब मरता क्या ना करता, अकलबंद आदमी, दुनिया का मॉडर्न भारत का पहले नंबर का अकलबंद आदमी है, तो बेवकूफ तो है नहीं। पता है कि ब्लैकमेल हो रहा हूं, पता है कि घेर लिया हूं, पर भागते भूत की लंगोटी सही, जो मिल जाए वो ठीक है, क्या दिक्कत है। मेहनत की है तो ऐसे नहीं जाना चाहिए कि गुस्सा आया तो छोड़ के चले गए। तो बार्गेनिंग की है, तो बार्गेनिंग करके एक इकहत्तर सीटों की एक सौ अड़तालीस करा ली है कि ज्यादा संख्या में होंगी तो कितने लोग बिकेंगे, कितने खरीदेंगे, कुछ तो रहेगा। तो उन्होंने वजीफा ले लिया है, जो शिक्षा का अनुदान है, जो एजुकेशन का जो फंड है वो ले लिया है। तो उन्होंने गवर्नमेंट जॉब में नौकरियां ले ली है, तो उन्होंने पढ़ाई में रिजर्वेशन ले लिया है। ये चीजें वो लिए उन्होंने, और इस चीजों के परिणाम के तहत में हम यहाँ तीन सौ चौबीस बैठे हुए आपस में बातें कर रहे हैं। अगर वो चीज भी वो छोड़ के आ जाते तो हम तो उसी समय खत्म हो जाते। तो एक बुद्धिमान आदमी अपनी मेहनत को जाया नहीं जाने देते, पर इस उम्मीद में तो उन्होंने दामन नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, अगर ऐसे बात नहीं बनती है तो दूसरी तरह से बात बनेगी। तो क्या किया उन्होंने, कहा कि अगर इकट्ठे हो जाओगे, ऑर्गेनाइज हो जाओगे, अगर एजुकेट हो जाओगे, अगर जागृत हो जाओगे, और ऑर्गेनाइज का मतलब संघ बना लोगे और एजिटेट करोगे यानी डिमांड करोगे शांतिप्रिय संवैधानिक रूप से, तो भी कम्युनल अवार्ड से ज्यादा प्राप्त कर लोगे। इसलिए तीन नारे दिए, इकट्ठे हो जाओ, संघ में रहो, जागृत रहो और संघर्ष करो, डिमांड मांगते रहो कांग्रेस से। पर हमारे जो होनहार जो नेता हैं उन्होंने एजुकेशन का तो शिक्षा जो पैसे कमाने की है उसमें बदल दिया। बीए करो, एमए करो, पीएचडी करो, एक एक आदमी ने चार चार पीएचडी कर रखी है। मैं तो देखता हूँ पागल की लाइन लगी पड़ी है, कंपटीशन चल रहा है, पीएचडी है और रोज गाली खाता है, चार चार पीएचडी लेके बैठा है, दफ्तर में कुर्सी नहीं मिलती उसको, यूनिवर्सिटी में कुत्ता नहीं पूछता उसको, तीन तीन पीएचडी डिग्री लेके बैठा हुआ है, डिग्री लेके बैठा हुआ है, वो अक्षर ज्ञान प्राप्त कर लिया, जागृत नहीं है। यूनिवर्सिटी में इकट्ठे नहीं है लोग, चार चार पांच पांच एसोसिएशन वो भी कुछ नहीं कर पाते, उनकी भर्ती तक नहीं है बुद्धिजीवी जीवों की।
और वो जो एजिटेशन का है तो एजिटेशन का सीधा सीधा ताला चाबी पकड़ लिया। वो ताला चाबी ताला चाबी ताला चाबी, अरे भाई ताला चाबी से बात बनती होती तो वो बाद में आके क्यों कहते और क्यों साहब Kanshiram की समझ में आ जाता कि ताले चाबी से बात नहीं बनती। देखो खुद ही कहते हैं बाबा साहब, वो साहब Kanshiram जी, चमचा युग जो उन्होंने पचास साल बाद लिखी, जो किताब लिखी उन्होंने, जो चौबीस सितंबर को जिसको इनॉग्रेट किया, उस वो खुद कहते हैं कि चमचे हैं, यानी कि राजनीति से बात नहीं बनने वाली है। और तीसरा जो उन्होंने साफ साफ कहा कि ये जो संघर्ष है वो संघर्ष करना है, डिमांडिंग रहना है, तो संघर्ष करने लगे, सड़क पे उतर के अलग अलग संघर्ष करने लगे, बहुत बढ़िया, आपस में संघर्ष कर रहे हैं। मतलब ऐसी बेवकूफ लोग हैं हमारे जो नेता बने घूम रहे हैं, संगठन चला रहे हैं कि आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं, रोज टूट जाते हैं, रोज नेता बन जाते हैं और हमें उल्टी सीधी कहानी सुना जाते हैं। पर बात बनी नहीं, लोगों ने इन तीनों शब्दों का अर्थ समझा नहीं और इनका अनर्थ कर दिया, उल्टा काम करना शुरू कर दिया। और ऊपर से ऐसा कहते हैं कि हम बाबा साहब का बड़ा काम कर रहे हैं। बस ऊपर तुर्रा ये है कि हमसे बड़ा कोई Ambedkar अनुयायी नहीं, अनुयायी बोलते हैं, अनुयायी मतलब जो उनका अनुकरण करता है। कौन सा अनुकरण करते हो भाई तुम लोग, हैं? उनका सारा का सारा अनु की जगह विपरीतकरण करते हो। उसके बाद बाबा साहब ने हिम्मत नहीं हारी। बाबा साहब ने कहा अगर कम्युनल अवार्ड प्राप्त करना है तो आप ध्रुवीकरण कर लो, आप जो अलग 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 बिखरे पड़े हो, पृथक पृथक बिखरे पड़े हो, तो ध्रुवीकरण कर लो, पोलराइज कर लो, एक साथ इकट्ठे हो जाओ। गाँव में जो छोटे मोटे अलग अलग पड़े हुए हैं वो शहरों में आ जाओ और शहरों में अपनी संख्या बढ़ा लो, तो सीट जीत जाओगे, क्योंकि वोटिंग आपकी फिर में आपकी हो जाएगी। ये नारा दिया उन्होंने कि हमको जगह छोड़ देनी चाहिए जहां जगह हमें इज्जत नहीं, पैसा नहीं, कमाई नहीं, मौका नहीं, जहां पिटाई है, जहां हम अकेले हैं, जहां कोई सुनता नहीं है, वो जगह छोड़ देनी चाहिए। ये काम भी नहीं हुआ। इसके उदाहरण देखो, जो गुजर रहते हैं वो एक क्षेत्र में रहते हैं, राजस्थान में रहते हैं, थोड़े से मध्य प्रदेश में रहते हैं और थोड़े से हरियाणा की तरफ रहते हैं, उत्तर प्रदेश में बहुत जरा से हैं, वो एक साथ रहते हैं तो उनकी सीटें ज्यादा जितनी उनकी चलती है। पटेल लोग एक साथ एक साथ रहते हैं तो उनकी चलती है। ये जो अलग अलग कम्युनिटी के लोग हैं, जैसे लोधी लोग हैं, वो एक साथ रहते हैं तो उनकी चलती है। जो कुर्मी लोग हैं एक साथ रहते हैं चलती है। जो जाट लोग हैं वो एक साथ रहते हैं उनकी चलती है। उन्होंने अपना ध्रुवीकरण कर लिया, पर हमारा तो मसीहा हमें बता के गया कि हमको ध्रुवीकरण करना चाहिए, पर हम टस से मस ना हुए। हमने कोई ध्रुवी, हम बड़े शहरों की तरफ नहीं आए, हमने समझा ही नहीं कि बड़े शहरों में, और जो बड़े शहरों में आ गए वो बिखरे पड़े हैं, वो ऑर्गेनाइज नहीं हो पाए, ये समझ में नहीं आई। पर बाबा साहब यहाँ भी हिम्मत नहीं हारे, वो जानते हैं फेल हो रहे हैं, यहाँ भी हिम्मत नहीं हारे। तो उन्होंने कहा कि हमको शेड्यूल cast के जितने भी लोग हैं उनको इकट्ठा करना चाहिए। तो शेड्यूल cast वेलफेयर एसोसिएशन बनाई ताकि इकट्ठे हो जाएं लखनऊ में जाके, पर बात नहीं बनी, नहीं इकट्ठा होना आया।
तो यहाँ भी नहीं थके। तो मरने से पहले उन्होंने S C S T OBC का एक अलग से समुदाय बनाने का और अलग से एक संगठन बनाने का काम शुरू किया, पर चले गए। वही काम तो आज हो रहा है। सारे लोग यही कह रहे हैं कि हम सबको इकट्ठा होना है, जितने भी समण हैं, जितने S C S T O B सारे समण हैं, उनको इकट्ठा होना है। वही तो बात है। और यही साहब Kanshiram ने भी किया कि सबको इकट्ठा किया। जो भी काम शुरू करेगा और अच्छी तरह से काम शुरू करेगा, जानकारी से करेगा, चाहे किताब पढ़े या ना पढ़े, पर उसे बहुमत चाहिए, उसको संघ चाहिए और बिना संघ के नहीं जीत सकता। डॉक्टर अंबेडकर भी हार गए, नहीं जीत पाए, आज ही के दिन हारे, घुटनों पे आए, रोए, खूब परेशान हुए होंगे, पर जीत नहीं पाए। जीते वो जिनका संघ था। इसलिए 1942 में कहते हैं ये निंदा डे है, धिक्कार डे। उनको समझ में आ गया। एक उम्मीद होती है आदमी को कि मेहनत करके लाया तो मेरे लोग सुधर जाएंगे, तो जब ये एमपी एमएलए बन के आएंगे तो ये इकट्ठे रहेंगे। उम्मीद होती है कि इकट्ठे, अरे शुरू में तो रहेंगे, पर पहले दो इलेक्शन में ही उनको समझ में आ गया, अरे ये क्या हो गया, ये तो चमचे आ गए, ये तो सारे के सारे धोखेबाज आ गए, ये तो उनके दलाल आ गए, ये तो नुकसान हो गया। उनको चाल समझ में आ गई, क्या चाल है क्या नहीं। इस चाल की काट के लिए उन्होंने ये काम किए कि एजिटेट, ऑर्गेनाइज और एजुकेट का नारा दिया ताकि इकट्ठे होकर, समझदार होकर, जागृत होकर इकट्ठे हो जाएं। फिर शेड्यूल cast वेलफेयर एसोसिएशन बनाई ताकि ये इकट्ठे हो जाएं। फिर ओबीसी शेड्यूल cast वेलफेयर बनाई ताकि इकट्ठे हो जाएं। उन्होंने गांव छोड़ के शहर आने के लिए कहा ताकि इकट्ठे हो जाएं। वो अपने प्रयास में लगे रहे। पर प्रयास कोई समझे ना तो कोई क्या करे, और समझा जो समझ गए वो समझाए ना तो कोई क्या करे। इसलिए पूना पैक्ट में जो वो निंदा करते हैं बाबा साहब अंबेडकर, वो गांधी की निंदा नहीं है, वो गांधी की तो प्रशंसा है, वो मोहनदास की तो प्रशंसा है कि वो अपने लोगों के लिए हमारी रोटी छीन के ले गया, हमारे शेर के मुंह से मांस छीन के ले गया, उसकी तो प्रशंसा है। वो तो अपने काम में सफल रहा, उसके संघ की प्रशंसा है, उसकी निंदा नहीं है, उसको धिक्कार नहीं है। धिक्कार हमें है, धिक्कार हमारे लिए है, धिक्कार हम पर है कि हम बात को जानते हुए भी सत्तर साल में आज तक इकट्ठे नहीं हुए। अगर इकट्ठे हुए होते तो उस मांस के टुकड़े को ब्याज से छीन लाते। इतनी ताकत है हमारी, पर हमें समझ में नहीं आती। हम तो मर के मानेंगे तब समझ में आएगी, जब तक हम मरेंगे नहीं, जब तक हम इकट्ठे होने का समझेंगे नहीं। हम तो बाबा साहब को नहीं समझे तो अपने आप को क्या समझेंगे। इसीलिए उनतीस लाख संगठनों को यहाँ गाली बकी जाती है। हमारे कई साथी कहते हैं क्या गाली बकते हो, मेरे को तो फ्री छोड़ दो संघ से, मैं तो डंडे पटका हूं, मैं तो ऐसी ऐसी गालियां दूं कि याद रखें। मेरे को छोड़ते नहीं, कहते नहीं संघ ही होकर गाली नहीं देनी, संघ में बंधा हुआ हूं इसलिए गाली देने के लिए मना करते हैं। आज छोड़ दो मेरे को संघ से, मैं आज ही गालियां सुनाऊंगा उनको ऐसी ऐसी। ये उनतीस लाख संगठन हमारे मौत का कारण है, बमड़ नहीं है मौत का कारण। एक भी बमड़ नहीं आया आज तक आपको इकट्ठा होने से रोकने के लिए। एक भी बमड़ नहीं आया जिसने ये कहा हो कि आप इकट्ठे मत होना। एक भी बमड़ नहीं आया जिसने ये कहा हो कि आप अपने अधिकार मत मांगना। और एक भी बमड़ नहीं आया जिसने ये कहा हो कि आपके एक सौ इकतीस एमपी आज से नहीं बनेंगे। बाद में कुछ हो जाए तो अलग बात है, पर अभी तक नहीं है।
तो इसलिए ब्राह्मण को जो दोष देकर पैसा कमाते हैं और जो चंदा लेते हैं, धंधा लेते हैं और जो हर साल कहते हैं हमने 2009 के लिए कार्यक्रम बनाया है, उसमें हमारी विजय होगी, फिर 2015 में होगा, फिर 2020, और अभी एक BAMCEF का जो बेअकल आदमी है वो कहता है 2030 में करेंगे। अरे 2060 कर देता है एक साथ, क्यों तू जिंदा रहेगा नहीं जब तक तुझसे पूछे कौन? मरने को तैयार है, कब्र में पैर लटके हुए पूरी जिंदगी चलेगी, तेरे को अकल नहीं आई, तेरी अकल का घास नहीं चली है, तू दुनिया को जगाता, तू खुद सोया पड़ा है। BAMCEF के टुकड़े पे टुकड़े पे टुकड़े पे टुकड़े पे कर रहा है, 2009, 2015, 2014, फिर 2020, 2030, पैसे देते रहो, पैसे देते रहो, पैसे देते रहो। और वहां काम करने वाले भी बिल्कुल निखट्टू हैं, ऐसे निखट्टू ढूंढे जाते हैं जो यकीन कर लेते हैं। अरे बता प्लान क्या है क्या नहीं है। समाज पूछता है, हम पूछते हैं, समण संघ पूछता है, बताओ क्या प्लान है तुम्हारा, तो कहते हैं प्लान सीक्रेट है। अरे वो कुछ होगा तो सीक्रेट होगा ना, कुछ होता तो दिखाई देता ना। जिसका प्लान होता है, जो खेत में खेती करता है, वो क्या खेत जो पेड़ लगाएगा वो तीस साल बाद लगाएगा? पेड़ तो पहले लगाता है, उसे पानी लगाता है तो बढ़ता रहता, दिखाई देता है कि फसल चल रही है, पेड़ चल रहा है। कुछ छुपा के पेड़ को लगाता है क्या? दुनिया प्लान बनाती है, उसकी तरक्की आती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पंचवर्षीय प्लान बनाती है, हर पांच साल में पता चलता है ना उसका रिजल्ट क्या है क्या नहीं है। और अपना प्लान को रिजल्ट नहीं बताती, कोई प्लान ही नहीं है किसी के पास में, सब चंदा धंधा कर रहे हैं। उस चंदे धंधे को यहाँ समण संघ में बार बार मना करते हैं, फिर भी दो देते हैं। कोई कहानी आई, कह रहे जी आए हाथ पैर जोड़े, बड़े कह रहे थे दो हजार रुपए दे दिए। अरे ठीक है, जाके मरो। अगर हाथ पैर जोड़ने पर तुमको इतनी दया आती है, तुम बार बार उन संगठनों को पानी और खाना दे देते हो, तो जाके मरो। तुम्हारी मुक्ति का रास्ता कोई नहीं हो सकता। जब तुम खुद अपना फांसी के फंदा खरीदने के लिए उनको दो हजार रुपए दे, दे देते हो, तो वो तो फांसी का फंदा ही खरीदेंगे। उनमें अकल होती, वो कुछ कर सकते होते तो करते ना। ये समण संघ का खुला प्लेटफॉर्म है, ये बताता है आओ तुम्हारे पास क्या है क्या नहीं है बताओ। कोई बताने आता है, कोई करता है? कोई नहीं आता बताने के लिए। हजार बार पूछते हैं कि बताओ क्या खेल चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, क्या करोगे क्या नहीं करोगे, पर कोई नहीं बताता। इसलिए बोलते हैं कि अगर बच्चों को जिंदा रखना है तो चंदा बंद कर दो भाई, तुरंत नहीं देना चंदा किसी भी हालत में। जी जाओगे, बच्चे आपके जी जाएंगे, हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ है अभी। अगर एक साइन से कम्युनल अवार्ड इलीगल रूप से जाता है तो सिर्फ आवाज लगाने की देर, इकट्ठे होने की देर है, वो खुद कहेंगे कि ये मोहनदास ने इलीगल किया है। मोहनदास को अंग्रेजों से मांगना चाहिए था, अंग्रेजों से था समझौता, बाबा साहब Ambedkar नहीं थे, बाबा साहब Ambedkar पार्टी थे, उसमें पार्टी को धमकाया कैसे जा सकता है, उस पर तो क्रिमिनल केस होता है। अब होगा क्रिमिनल केस मरने के बाद में, कोई, कोई जो, जो लॉ है कहीं भाग नहीं गया कहीं से। अब सजा मौत होगी, मरने के बाद होगी, पर होगी जब जब इकट्ठे होंगे। उससे पहले क्या होगा? उससे पहले ठीक है, जो ले गया सो ले गया, पर इकट्ठे होते तो अब तक तो ले आते वापस। कौन मना करता आपके अधिकार को? तो आपको चाहिए नहीं, इसलिए समझ में आता नहीं। जो बताता है उसकी बात समझ में आती नहीं, मनन करते नहीं, चिंतन करते नहीं, बहस ज्यादा करते हैं। और सीधे सीधे प्रधानमंत्री की कुर्सी चाहिए जो कभी मिल नहीं सकती, कभी नहीं मिल सकती, अगर सारे इकट्ठे नहीं होंगे तो।
और अकेले अकेले सोचते हैं सबको मिल जाए। कैसे मिल जाएगी? जब संविधान में लिखा हुआ है कि लाओ इक्यावन परसेंट बहुमत, तो बिना इक्यावन परसेंट के कैसे ले लोगे? समझ में नहीं आती। रोज रात को सोते हैं हमारे नेता, सुबह प्रधानमंत्री की शपथ लेते सीधे, कोई कोई मतलब नहीं डायरेक्ट, और हमारे लोग झांसे में आ जाते हैं। लड़के कल पल के आते मोटरसाइकिल उठा के गमछा बांध के नीला, उनको सीधा मुख्यमंत्री बनना है। किसी अकल पे पत्थर पड़े हुए हैं। अरे भाई कैसे बन जाओगे मुख्यमंत्री? यहाँ इतने पुराने पुराने लोग पूरे पूरे जूते घिस घिस के चले गए, तुमको एग्जाम्पल समझ में नहीं आते। और कौन से राजनीतिक चीजों से हमारी चीजें सफल हुई हैं? साफ साफ तो बाबा साहब ने कहा है कि जो सोशल मूवमेंट सफल करता है उसको सारी चीज चीजें मिलती हैं, पर सोशल मूवमेंट में कौन पसीना बहाए, वहां तो सीधे मुख्यमंत्री कुर्सी चाहिए। पर हमारे लोग भी तो पागल हैं। अरे जिसको चाहिए वो तो अकलबंद है, वो तो मांगता है, पर तुम काहे फंस रहे हो भाई पीछे उसके? क्यों जाते हो पीछे? क्या कारण है? तुमको इतनी अकल नहीं है कि ये नहीं सफल हो सकता है? हजार बार बताया कि दो अप्रैल अट्ठारह को हम इसलिए सफल हुए क्योंकि ऑटोमेटिक संघ बन गया, कोई नेता नहीं था। जब तक इसकी चर्चा नहीं करोगे, इसको लोगों को बताओगे नहीं, उनसे बहस नहीं करोगे, उनसे तर्क नहीं करोगे, जीत नहीं पाओगे। तो पूना पैक्ट पे धिक्कार हमें, पूना पैक्ट पे धिक्कार सारे समणों को, और प्रशंसा मोहनदास करमचंद गांधी की और उसके संघ की और उसके लोगों की करनी चाहिए हमको प्रशंसा कि वो अपने मकसद में अपने संघ के द्वारा सफल हो जाते हैं। आपके शेर के जबड़े से मांस छीन के ले गए आपकी आंखों के सामने, और सत्तर साल से खा रहे हैं और आप पूंछ टेढ़ी नहीं कर सकते उनकी, और आप खत्म हो जाओगे अगर इकट्ठे नहीं हुए। इसलिए बोलते हैं कि संघ में काम करना अपने आप को बचाना है। नहीं बात समझ में आती तो इधर देख लो, बुद्ध हैं, एक अकेला व्यक्ति, लोग कहते हैं भगवान है, भगवान है, दुखों को भंग करते हैं, दुखों को भंग करने का रास्ता बताते हैं, बोलते हैं, और चलना आपको पड़ेगा। तो संघ में काम आपको करना पड़ेगा, संघ रास्ता बताता है। आप ये सोचो कि यहाँ ये जो तीन सौ लोग हैं और ये अपना काम करेंगे और ये बन जाएंगे, असंभव है, असंभव है, नहीं हो सकता। संघ का काम संघ से होता है, व्यक्ति का काम व्यक्ति से होता है। ये संघ का काम है, इसलिए सबको करना पड़ेगा। अभी जो गुजरात के अंदर संगति लगी, गुजरात के अंदर अगर एक व्यक्ति चाहे कि गुजरात के अंदर सोलह महीने में पांच सौ लोगों की संगति लगा दे, नहीं लगा सकता। पांच सौ बार गुजरात जाएगा, पांच सौ लोगों से बातचीत करेगा तो लगेगा, पर संघ ने सोलह महीने के अंदर ही वहां पे संगति लगा दी। आपके भाई, आपके बुजुर्ग, आपके ताऊ, आपके चाचा आपके इंतजार में वहां बैठे, उन्होंने बढ़िया खाना खिलाया, संघ की बदौलत। संगी हो आप और संगी हो, ये ये रिश्ता है। लोग उनके घरों में जाकर रुके, संघ की बदौलत। अगर संघ ना हो, हम साथ साथ ना हो, हम एक दूसरे के साथ ना रहे, हम संगी ना हो, तो कौन पूछेगा? कोई नहीं पूछेगा। इसलिए संघ में इतनी ताकत है कि पूरी इंडिया के लोग गुजरात में जाके अपना घर समझते हैं और गुजरात के लोग पूरी इंडिया में अपना घर समझते हैं। ये ताकत संघ की है। इससे जीतेंगे हम, इससे हमारी जीत होगी।
इसलिए हर हालत में हमको इकट्ठा होना है। यहाँ जो नए लोग जुड़े हुए हैं आज, वो बार बार सोचते हैं जो जुड़ेंगे तो क्या करेंगे। हमारे धर्मचंद माहे जी आए हैं इंग्लैंड से, कभी कभार आते हैं। आज आए तो उन्होंने कहा कि दो साल, डेढ़ साल हो गया, जुड़ रहे हो, इकट्ठे हो, करोगे टाइम बड़ा कम है, स्पीड बड़ी कम है। स्पीड कम नहीं है, औरों के मुकाबले कम है, पर हमारे संघ की स्पीड नेचुरल रूप से ज़्यादा है। पर मुसीबत है, आपातकाल है, उसके हिसाब से कम है। पर धर्मचंद माहे सर, आप ये तो देखो कि जो काम यहाँ के लोग कर रहे हैं, वो काम आपको वहाँ भी तो करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ के ऊपर डिपेंडेंट रहोगे, वो ठीक है कि आप एक कंफर्टेबल जोन में हो, आप इजी जोन में हो, आपके पास में वहाँ की सरकार के हिसाब से संपन्नता है, आपको कोई भेदभाव नहीं है, कुछ नहीं। भेदभाव तो खैर वहाँ है और आपस में भी है और औरों से भी है, पर फिर भी लड़ना तो पड़ेगा। अगर यहाँ मज़बूत रहेंगे, काम करेंगे, तो वहाँ भी तो मज़बूत रहना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। तो वहाँ का काम करेंगे तो यहाँ के लोगों का मनोबल बढ़ेगा और यहाँ के लोग काम करेंगे तो वहाँ का बढ़ेगा, तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। पर एक दूसरे को कहते रहेंगे तो बात नहीं बनेगी, क्योंकि भाषण देने से, फिलोसफी देने से समस्या हल नहीं होती है। समस्या का रास्ता तो मिल सकता है, पर जो चलता है जीत उसी की होती है। ये दो फ़ोटो लगे हुए, इन दोनों की खास बात है कि दोनों ने फिलोसफी दी और दोनों ने सेम फिलोसफी दी, सेम दर्शन दिया, सेम दर्शन दिया, पर दोनों चले और पूरा जीवन लगा दिया। तो मेरे जैसा आदमी इनके बीच में बैठ के इनकी फिलोसफी का प्रवक्ता वक्ता है। अगर ये दोनों सिर्फ़ भाषण देते, दोनों सिर्फ़ खाली ग्रंथ लिख देते और कहते कि तुम जाओ तुम्हारा काम हो गया, तो मेरे जैसा आदमी कहीं किसी के खेत में बैठा हुआ होता और मेरा चेहरा पिचका हुआ हो सकता हो सकता है मैं मर भी चुका होता अब तक, क्योंकि इतना बुढ़ा आदमी हमारे यहाँ चलता नहीं जितना मैं हूँ। ये तो खाए पिए अच्छा तो दस पांच साल शरीर और ज़्यादा चल गया, तो खाए पिया मिलेगा नहीं तो बीस तीस साल में मर जाता है हमारा आदमी। इसलिए इसलिए जुड़ना ज़रूरी है। जो नए लोग सोचते हैं कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं, हम वही काम कर रहे हैं जो बुद्ध ने कहा, संघं शरणं गच्छामि, संघ के साथ जुड़ो, संघ की शरण में आओ, संघ के साथ चलो, संघं शरणं गच्छामि। और जो बाबा साहब ने कहा ऑर्गेनाइज, इकट्ठे हो जाओ। और जो संतों ने कहा कि साधु संगत करो, संगति में रहो, पर वो सारे के सारे कह रहे हैं कि करो करो, इसको करो, बिना करे इसकी बात नहीं बनती। इसलिए संगतियों में सारी ताकत लगा के चलो, इकट्ठे होने के लिए अपना सब तन मन लगा दो। संघ पैसा नहीं लेता, आने जाने में लगता है, तो जो मिनिमम लगता हो उसमें लगा के टाइम निकाल के चलो, इकट्ठा करो और इकट्ठा हो जाओ, तो बचने का चांस है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो मरने का चांस है। जंगल का उदाहरण बार बार दिया जाता है, इसको दिमाग में बैठा लें। जंगल में जानवर जितने भी हैं उनका कोई महापुरुष नहीं है, ना उनके पास बुद्ध है, ना उनके पास Ambedkar है, बस उनके पास अनुभव है।
वो अनुभव ही उनका राजा है और वो अनुभव किसी से शेयर भी नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास शब्द नहीं है, उनके पास कंप्यूटर नहीं है, वो लिख नहीं सकते, वो जानवर हैं। पर उनका सहज ज्ञान, उनका नेचुरल ज्ञान, उनका जो खुद के भाव से आया हुआ ज्ञान है, वो ये कहता है इकट्ठे रहेंगे तो जीवित रहेंगे और जीवित रहते आए हैं। तो पहले दिन से उनका बच्चा पैदा होता है तो झुंड में चलता है। हाथी अपने झुंड में सबसे छोटे बच्चे को बीच में लेके चलते हैं। उन्हें पता है कि कोई भी अगर हमला करेगा तो हमारे सबसे छोटे बच्चे पे लेकर करेगा। और हमारी हालत यह है कि हम छोटे बच्चे को खुला छोड़ देते हैं। छोटे बच्चे से मतलब है अपने कमजोर किसी साथी को, कमजोर समुदाय को, कमजोर लोगों को अकेला छोड़ देते हैं, जाओ मरो जाके। वो जब मरता है तो चिल्लाता है, वो कहता है कि यहाँ कोई संग पंग नहीं है, ये मुझे छोड़ के भाग गए। क्योंकि हमारी हालत ऐसी है, हमें समझ में आता नहीं संग क्या है क्या नहीं है। वो पढ़े लिखे जानवर नहीं है, वो पीएचडी जानवर नहीं है, उनका कोई महापुरुष नहीं है, पर वो सारे नियम जानते हैं संघ के। और यहाँ बाबा साहब की कृपा से और बुद्ध की कृपा से खूब पढ़े लिखे हैं, अक्षर ज्ञान हमने बनाए, पीएचडी हमने कर ली है, जानकार हमें, ज्ञानी हमें, संत हमें, साधु हमें हैं, और हम ही अलग अलग घूम रहे हैं। और अलग अलग घूमता हुआ तो मारा जाता है, वो कभी नहीं बचता। इसलिए इस धिक्कार दिवस पे, इस निंदा दिवस पे ये ध्यान रखिए कि ये निंदा हमारे लिए है, ये निंदा उनके लिए नहीं है, उनके लिए प्रशंसा है। उन्होंने अपने लोगों के लिए प्रशंसनीय काम किया है। हम लोगों ने हमारे लोगों के लिए और हमारे बाबा साहब के लिए निंदा वाला काम किया है, धिक्कार वाला काम किया है। इसको हम प्रशंसा में बदल सकते हैं। बस एक काम करना है, जुड़ेंगे जीतेंगे। जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं, जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं। पहले भी जुड़े थे जीते थे, अब भी जुड़ेंगे जीतेंगे, अभी जुड़ेंगे अभी जीतेंगे, 500 साल बाद जुड़ेंगे 500 साल बाद जीतेंगे, और नहीं जुड़ेंगे खत्म हो जाएंगे। इसलिए संघ में ताकत है, संघ को नमन करना चाहिए। संघ शक्ति है, संघ को नमन, संघ को नमामि, संघ को नमस्ते, संघ को सलाम, संघ को गुड मॉर्निंग, संघ को गुड नाइट, संघ को गुड इवनिंग। जय भीम, नमो बुद्धाय।